Hello students, how are you all? Hope you all are fine at your home. I am your assistive teacher and this is your assistive book. Okay students, last time हमने reading करी थी about myself. आज हम इसके question answers करेंगे. Now, take out your notebooks. These students, हमारा topic है, question answers. Number one question है हमारे पास, what is your name? आपका क्या नाम है? My name is, आपका जो भी नाम है, ब्लैंक में फिल कर देना है. Number two question is, what is your father's name? आपके वालिद का क्या नाम है? My father's name is, ब्लैंक में फिल कर देना है. Number three question है, what is your mother's name? आपकी मामा का क्या नाम है? My mother's name is, ब्लैंक में फिल कर देना है. Number four question है हमारे पास, how old are you? आप कितने साल के हैं? I am, ब्लैंक में आप जितने साल के हैं, अपने अपनी age लिखनी है. Okay students, number five question है हमारे पास, how many members are there in your family? आपकी फैमली में कितने members है, there are, ब्लैंक में, जितने आपके family members है, वो लिखना है, members in my family. Okay students, इसके बाद हमारे पास है activity, page number two निकालेंगे, सब अपनी अपनी books में, so students, यह आपके पास आगया, page number two, about myself, इसमें देखें, आपके पास दुबारा साब से पुछा गया है, आपके about myself के बारे में, आपने अपने बारे में इसमें लिखना है, number one पे हमारे पास है, my name is, आपका जो नाम है, blank में fill करना है, my friends call me, blank में fill करना है, आपकी दोस्थ आपको जिस नाम से बुलाते हैं, I was burned on, आप जब पैदा हुए थे, आपने इस ब्लैंक में वो लिखना है उसके बाद है, I am, आप जितने साल के हैं, blank में लिखना है, years old, उसके बाद है, I am, blank में, centimeter tall, आपकी height कितनी है, आपने यहां पे वो लिखना है, उसके बाद, I weight dash kg, आपका जितना weight है, आपने इसमें वो लिखना है, last आपके पास देखें, weight के बाद है, आपके पास, my address is, address लिखना है, उसके बाद, my phone number is, अगर आपके पास mobile नहीं है, तो आपने यहां पे अपने, क्योंकि आप लोग भी छोटे हैं, तो यहां पे आप अपने ममा या पापा में से किसी का भी phone number लिख सकते हैं, उसके बाद है, I am in this class में पढ़ते हैं, वो लिखनी है, my favorite subject is, आप कौन सा खेल खेलना पसंद करते हैं, आपने यहां पे वो लिखना है, okay friends, I hope आपको आज के topic समझ आयोंगे, okay friends, Allah Hafiz